जी नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का। ये पेपर एनालिसिस की वीडियो है, पर जो फॉर्मल पेपर एनालिसिस की वीडियो जैसी होनी चाहिए पेपर के साथ उसका डिस्कशन वैसा नहीं बना पा रहा हूँ। मैं थोड़ा सा वे हूँ अपने वर्क स्टेशन से, घर पे हूँ। यहाँ पे गणपति पूजा होता है तो थोड़ा सा क्राउड भी है और मैंने पेपर देखा है। यहाँ पे मैं कुछ डिस्कशन पेपर के बारे में कहूँ करूँगा और उसके बाद हम देखेंगे कि क्या स्कोर आपको करना चाहिए, कितना स्कोर ठीक रहेगा आपके लिए, उसका डिस्कशन करेंगे। हाँ, एग्जैक्ट डिस्कशन कि कितना कट ऑफ जा सकता है ये आपका गूगल फॉर्म होने के बाद आएगा और वो होगा जब आपकी प्रोविजनल आंसर की आ जाएगी उसके बाद। मैंने अभी सिंपली पेपर देखा है तो उसका डिस्कशन मैं करूँगा। डिस्कशन स्टार्ट करें उससे पहले एक रिक्वेस्ट है उन सभी बच्चों से, क्योंकि मुझे ऐसे भी मैसेज आए हैं कुछ लोगों के पेपर ख़राब हुए हैं। रीज़न कुछ भी हो सकता है पेपर ख़राब होने का, प्रिपरेशन का कम होना, प्रिपरेशन अच्छी होना, फ्रस्ट्रेट हो जाना, कभी कभी समटाइम एग्ज़ाम प्रेशर या एग्ज़ाम में स्ट्रेस आ गया या फैमिली इशू हो गया, कुछ भी कुछ भी इश्यूज़ हैं जिनकी वजह से पेपर ख़राब हुए हैं। प्रिपरेशन ठीक होने के बाद भी ऐसे बच्चे फ्रस्ट्रेटेड हैं, वो समझ में नहीं आ रहा क्या, कई सारे बच्चे पूछ रहे हैं कि फर्दर उनको प्रिपरेशन करनी चाहिए या नहीं। तो ये मैं आप लोगों से शांति से इंडिविजुअली बात करके आपको बताऊंगा। आ, उससे पहले मैं जानना चाहूँगा कि आपके हर पार्ट में कितने मार्क्स आ रहे हैं, क्योंकि उस मार्क्स से और आपके डिस्कशन से कि आपकी प्रिपरेशन कैसी थी, कितना पढ़ सकते थे, क्या कंस्ट्रेन है, फ्यूचर में क्या कंस्ट्रेन है, आपका जो मेंटल लेवल है वो कैसा है, ये बात करके ही पता चलता है। उसके बाद मैं आपको उससे और गाइड करूँगा कि आपको क्या करना चाहिए फर्दर। ठीक है, तो इस पर हम सेपरेटली डिस्कशन करेंगे। हाँ, अब पेपर का डिस्कशन करते हैं। पेपर का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं हमारे फर्स्ट पार्ट से, जो कि जीके जीएस का है। जीके जीएस का मैंने पहले भी टारगेट बनाया हुआ है, मतलब सारा ओवरऑल टारगेट भी बताया हुआ था आप लोगों का और इंडिविजुअल पार्ट वाइज भी बताया हुआ था। जीके जीएस का अभी भी जो मेरी एनालिसिस है वो ये है कि एक्सपेक्टेड जो जीके जीएस का लेवल होना चाहिए था वो नहीं है, थोड़ा सा उससे कम मानूंगा मैं। और काफ़ी सारे क्वेश्चन जो बच्चे टेस्ट में थे मैक्सिमम आप में से रहे ही होंगे। जीके जीएस के क्वेश्चन जैसे स्विफ्ट का है डायरेक्टली वहाँ से आया था, मैंने भी पूछा था, जैसे मिसाइल्स के टर्म में थे या फिर वो इसरो के बारे में थे जो करंट न्यूज़ में था, मुझे लगता था कि यहाँ से पूछ सकता था आ, कोई गवर्नमेंट स्कीम से, तो इस टाइप के क्वेश्चन मैंने पूछे थे ताकि आपको आइडिया रहे कि भाई ये टॉपिक्स हैं जो कवर किए जा सकते हैं। और कुछ क्वेश्चंस वैसे भी, और जो आपके रीजनिंग वाला एफटी वाला पोर्शन होता है वो सारा, मुझे उम्मीद है कि आपने वो सारी चीज़ें, मैंने स्ट्रेस दे के कहा था कि कहाँ कहाँ से आप स्कोर कर सकते हो, तो आपने किए होंगे। तो मैं बात करूँ, मेरे हिसाब से thirty marks is the average marks, कि थर्टी तो मुझे लगता है कि सबको करना चाहिए जीके जीएस में।
35 is above average कह सकते हैं। करेक्ट मैं बता रहा हूँ, इतना मार्क्स आपके आ रहे हैं। 40 इज द मेरे हिसाब से good score as a engineering student या फिर आप नॉन टेक्निकल स्टूडेंट, 40 मार्क्स अगर आप कर रहे हो तो गुड है। इससे जितना आगे आप कर रहे हो, 50 कर रहे हो तो बहुत बढ़िया है, 55 60 कर रहे हो तो ऑब्वियसली बहुत बढ़िया है। तो मेरे हिसाब से आपको 30 मिनिमम करना चाहिए और 40 is the good score for the selection. ये जीके का बात हो गया, जीके के पोर्शन का। अब हम बात करते हैं हमारे टेक्निकल का। टेक्निकल में कई सारे लोग ये भी पूछ रहे हैं कि क्या ये डी से जो हमारा पेपर था आसान था या टफ था। तो देखो, डी से पेपर कंपेयर करें ना तो सिमिलर पेपर है, कोई ड्रास्टिक चेंजेज है नहीं। पर डी से मैं आसान इसलिए मानूंगा कि डी के पेपर के बाद आपको एक रोड मैप तो मिल ही गया था कि किस टाइप का पेपर पूछा जाएगा, और टेक्निकल के बारे में हमारा प्रेडिक्शन था कि ये रैंडम है क्योंकि डी का तो मोस्ट प्रोबेबल आपका भी रैंडम ही होगा। काफ़ी सारे टॉपिक्स पूछने के लिए थे तो ऑब्वियसली उनके कुछ कुछ क्वेश्चन पूछने थे, तो टेक्निकल तो रैंडम होने वाला था। यहाँ पे भी टेक्निकल रैंडम सा ही है, पर ऐसा नहीं कि रैंडम है तो टफ पेपर है, टफ नहीं है, आसान है। रैंडमनेस के वजह से मैं बहुत ज़्यादा ये नहीं कह रहा हूँ कि आपको इतना स्कोर करना चाहिए। मेरे हिसाब से 55 के आसपास या 50 के आसपास is the average score. 60 से 65 आप कर रहे हो तो एबव एवरेज है, और 65 से 75 को मैं गुड स्कोर कहूँगा, और उससे ऊपर जितना भी आप कर रहे हो वो ठीक है। तो ये मेरे हिसाब से आपके जो टेक्निकल का एनालिसिस है वो है। इतना तो करना चाहिए मिनिमम आपको, अगर तैयारी आप कर रहे हो तो। इससे कम आ रहे हैं आपके स्कोर तो थोड़ा सा आपको सोचना है। और ये मैं जनरल कैटेगरी के हिसाब से डिस्कशन कर रहा हूँ, ऐसा नहीं कि मैं आपको कट ऑफ बता रहा हूँ कैटेगरी वाइज। इन जनरल आपको कितना स्कोर करना चाहिए था पेपर में as a aspirants. Cut off का डिस्कशन हम इसके बाद करेंगे जब गूगल फॉर्म आपको भेजा जाएगा, जैसे मैंने आपको शुरू में बताया। अब बात करते हैं एक्ट। एक्ट की बात करूं मैं तो एक्ट एज पर एक्सपेक्टेड था। बहुत सारे कॉम्प्लीमेंट्स मुझे मिले, स्पेशली एक्ट के लिए मिले, टेक्निकल के लिए भी मिले। टेक्निकल में भी काफ़ी सारे क्वेश्चन मैंने देखा इन्वायरमेंट के, तो वो सारे क्वेश्चन मोस्ट प्रॉब्ली आपके टेस्ट में भी रहे होंगे। और भी आ, बहुत सारी चीज़ें थी जो हमने डिस्कशन किया था इंडिविजुअल, तो पेपर के साथ जिसे मैंने कहा डिस्कस करते तो ज़्यादा बेटर होता, बट ठीक है। एक्ट में तो बहुत सारे बच्चों ने बहुत अच्छा किया है, इवन दो कि 80 प्लस स्कोर कि सर हमारा 80 प्लस आ जाएगा, ऐसे बच्चे भी हैं। बट स्टिल मैं मान के चलता हूँ कि 60 marks is the average for the act, क्योंकि एकदम एक्सपेक्टेड था, बहुत ऐसा नहीं पूछ लिया गया था कि आप समझ नहीं पाओगे या कर नहीं पाओगे, और वो सारे क्वेश्चंस आपको कराए गए हैं, प्रैक्टिस भी कराए गए हैं, टेस्ट में भी डाले गए हैं, मैंने डिस्कशन भी किए हैं। तो 60 तो मैं मानता हूँ कि एवरेज सभी बच्चों को करना चाहिए था।
जो 70 है वो हम एबव एवरेज कहेंगे कि आप एवरेज जो वो लोग फॉल कर रहे हैं उससे ऊपर हैं, और अगर आप 80 के अराउंड स्कोर कर रहे हैं तो यू आर गुड, ठीक है। अगर इतना आप कर रहे हो तो बहुत अच्छा, और उससे ऊपर जितना भी है वो बहुत अच्छा है। तो अब मैं बात करूं कि तीनों पार्ट को मिला के आउट ऑफ 300 क्या स्कोर एवरेज रहेगा, क्या एबव एवरेज रहेगा और क्या गुड रहेगा। तो अगर हम बिलो, मतलब बिलो एवरेज नहीं, <laughs> एवरेज की बात करूं तो 150 के अराउंड अगर आप स्कोर कर रहे हो, अराउंड 145 टू 150, तो ये एवरेज मार्क्स हैं आपके। मैक्सिमम बच्चे इसी रेंज में स्कोर करने वाले हैं जो सच में कंपटीटर हैं, जिन्होंने थोड़ा सीरियसनेस के साथ पढ़ाई किया था, वो इसके बीच में तो स्कोर करेंगे ही करेंगे। इससे कम स्कोर को मैं बिलो एवरेज मानूंगा। आपको थोड़ा कहीं ना कहीं अपनी Strategy में चेंज करना है अगर आपने सीरियसनेस के साथ पढ़ाई किया है तो। अगर सीरियसनेस के साथ पढ़ाई ही नहीं किया है तो आपको सोचना है कि आपको पढ़ाई करना है। पढ़ाई किया है फिर भी इतना स्कोर नहीं आ रहा है तो आपको सोचना है कि कहीं आपकी Strategy फेल हो रही है, उसको चेंज करने की जरूरत है, ठीक है। अब एवरेज स्कोर की बात करें तो एवरेज स्कोर मुझे लगता है कि 160 प्लस है और 170, 160 से लेके 170 के बीच में मैं मानूंगा कि आप एवरेज से थोड़ा ऊपर हो। एवरेज शायद मैंने इसे पहले बोल दिया था, एबव एवरेज हो, 160 टू 170 के बीच का स्कोर एबव एवरेज है। और गुड स्कोर मैं कहूँगा 195 टू 200 को कि ये गुड स्कोर है, मतलब जिन बच्चों ने सब में कंसिस्टेंसी के साथ परफॉर्म किया है, मतलब हर सेक्शन में वो एबव एवरेज है या तो गुड है। आप एबव एवरेज का जो मैंने स्कोर बताया और गुड का स्कोर बताया वो ऐड करोगे, जनरली गुड का करोगे तो वो 200 के आसपास पहुंच जाएगा, और कुछ में एवरेज और गुड का करोगे तो 190 195 के बीच में रहेगा, और एवरेज का करोगे तो वो 170 के अराउंड रहेगा, ठीक है। तो मेरे हिसाब से ये आपका स्कोर है। अगर आप इसके नीचे फॉल कर रहे हैं तो ठीक है। मुझे लगता है कि अगर आप एवरेज में हो और जनरल कैटेगरी से हो तो आपको इंटरव्यू की कॉल आना मुश्किल है। एवरेज में हो, किसी स्पेसिफिक कैटेगरी से हो, ओबीसी, ईएस, ईडब्ल्यूएस का भी मुझे कम चांस है कि आपको इंटरव्यू कॉल आए। हालांकि मैं ये कट ऑफ नहीं बता रहा हूँ, आपको फ्रस्ट्रेट होने की जरूरत नहीं है, गूगल फॉर्म आपको आ जाएगा। और अगर आप S C S T category से हो तो शायद आपको आ जाए। एस टी वालों को मोस्ट प्रोबेबली आने के चांसेस है, एस सी को मैं नहीं कहूँगा कि आएगा कि नहीं आएगा। अब बात करते हैं कि आप अगर एबव एवरेज हो तो चांस है कि एस टी को तो श्योर आएगा, उस कैटेगरी में श्योर आना चाहिए। एस सी को भी चांसेज हैं कि आना चाहिए। ओबीसी ईडब्ल्यूएस का फिर भी थोड़ा सा वो रहेगा कि आएगा कि नहीं आएगा। पर आप जो मैं लोअर लिमिट बता रहा हूँ और अपर लिमिट, तो लोअर लिमिट से आप ऊपर हो तो आपके चांसेज हैं कि बिल्कुल आएगा। एग्जैक्टली हम डिस्कस करेंगे गूगल फॉर्म के बाद, क्योंकि उस टाइम मुझे ज़्यादा बच्चों का स्कोर रहेगा। अभी तो जो बच्चों ने अपना परसेप्शन बताया उसमें प्रोविजनल आंसर की आएगी, कुछ हम जो सही मान रहे हो शायद गलत हो जाए, कुछ जिनको डाउट होगा वो शायद सही हो जाए, इस टाइप की चीज़ें होंगी।
और डेफिनेटली आप 180 से ऊपर हो तो आपको माइंडसेट रेडी रखिए, आपको तैयारी करना चाहिए, इंटरव्यू की तैयारी करना चाहिए या करना है ये दिमाग में आप रखिए। और 200 के आसपास हो आप तो मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप सिलेक्शन लीजिए, क्योंकि यहाँ पे आप अच्छे हो तो डेफिनेटली आपसे उम्मीद किया जाता है कि आप इंटरव्यू में भी अच्छे करेंगे। और हम लोग भी, मैं भी अपने तरफ से इंटरव्यू में एफर्ट डालूंगा आप सभी लोगों के लिए कि किस टाइप के क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं, कुछ मॉक इंटरव्यू कराया जाएगा, कुछ वीडियोस बनाई जाएंगी इंटरव्यू के बारे में, तो वो सब मेरा प्लानिंग रहेगा। अभी मैं गणपति पूजा में हूँ तो मैं थोड़ा सा तीन चार दिन के लिए अप टू ट्वेंटी ट्वेंटी वन तक थोड़ा सा बिजी हूँ। बिजी हूँ मतलब घर पे क्राउड बहुत है, स्पेसिफिक टाइम निकालना मुश्किल है, ये सब चीज़ें हैं। तो थोड़ा सा अगर आपके मैसेज आते हैं, आपको डिले रिप्लाई मिलता है तो पहले से माफ़ी मांगता हूँ। हो सकता है किसी का इमरजेंसी हो, बहुत सारे बच्चे जब फ्रस्ट्रेट होकर मैसेज करते हैं तो मैं उनको प्रायोरिटी बेसिस पे चाहता हूँ कि उनके मैसेज को रिप्लाई करूँ, पर वो पता नहीं चलता ना, देखना ही पड़ता है। और किसी का मैसेज देख लो रिप्लाई नहीं करो तो फिर वो अलग परसेप्शन बनाएंगे कि सर मतलब रिप्लाई नहीं किए, एटीट्यूड दिखा रहे हैं। हालांकि वो सब चीज़ें होती नहीं हैं, बट हाँ मैं कोशिश करूँगा अपने तरफ से आप लोगों का रिप्लाई देने की। आप थोड़ा पेशेंस रखिएगा, एक गूगल फॉर्म आपको मिल जाएगा, वहाँ पे उम्मीद करूँगा ये गूगल फॉर्म मिलेगा प्रोविजनल आंसर की के बाद। आपसे उम्मीद किया जाएगा कि आप सही मार्क्स भरोगे, क्योंकि ये आपके लिए है, आपके प्लानिंग के लिए, फ्यूचर प्लानिंग के लिए कि आपको इंटरव्यू के लिए कॉल आएगी नहीं आएगी, इंटरव्यू की प्रिपरेशन करना है कि नहीं करना है। और एक बात और बताते चलूँ, इवन दो जो जस्ट क्वालिफाई होते हैं इंटरव्यू के लिए और इंटरव्यू अच्छा करते हैं तो उनका सिलेक्शन हो जाता है, और वो बच्चा जो हाईएस्ट मार्क्स से इंटरव्यू क्वालिफाई है और इंटरव्यू में अच्छा नहीं करता है तो उसका सिलेक्शन नहीं हो पाता है। ये मैंने इसके पहले वाले यही शायद एग्जाम था उसमें मैंने आपको दिखाया था कि बच्चे का टॉपर है, इवन दो टॉपर है रिटेन में और इंटरव्यू खराब चला गया और वो वेटिंग लिस्ट में चले गए हैं। तो ऐसा सीन होता है। तो इंटरव्यू को बहुत सीरियसली लेना, बहुत सीरियसली लेना है और ढंग से पढ़ना है। इंटरव्यू पे एक सेपरेट वीडियो आएगी कि क्या क्या चीज़ें आपको करना है, वो यूट्यूब पे जाएगी और डेफिनेटली ऐप पे भी कुछ वीडियोस आएंगी आप लोगों को कि किस तरीके से करना है, और इंटरव्यू गाइडेंस प्रोग्राम भी लेके आएंगे। चलिए मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए all the best, good luck. Comment box में आप अपना रिव्यू भी दे सकते हो कि आपको पेपर कैसा लगा या आपका स्कोर टेंटेटिवली क्या रहा या क्या रह सकता है। जल्दी आपकी प्रोविजनल आंसर की आ जाएगी। All the best, good luck and जय हिंद।